जय हिंद, वंदे मातरम साथियों। मैं धर्मेंद्र रघुवंशी पुनः एक नए वीडियो में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करता हूं। साथियों, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं शिक्षा मंत्री जी के द्वारा अतिथि शिक्षकों के संदर्भ में दिए गए एक बयान को लेकर। जी हाँ साथियों, हाल ही में अतिथि शिक्षकों ने राजधानी भोपाल में बड़ा प्रदर्शन किया था और ऐसी खबरें निकलकर सामने आई थी। अतिथि शिक्षकों के जो संघ के प्रतिनिधि हैं उन्होंने ये दावा किया था कि स्कूल शिक्षा विभाग के अधिकारी साथ ही साथ शिक्षा विभाग के जो मंत्री जी हैं उनके साथ एक सकारात्मक चर्चा हुई थी और आठ बिंदुओं पर सहमति बनी थी, जिनके आदेश आपको बहुत जल्दी देखने को मिल सकेंगे, ऐसा जो अतिथि शिक्षकों के विभिन्न संघों के प्रतिनिधि हैं उनका दावा था। लेकिन इसके उलट आज माननीय शिक्षा मंत्री जी ने एक महत्वपूर्ण बयान अतिथि शिक्षकों को लेकर दिया है, जिसको लेकर अतिथि शिक्षक साथी काफी ज्यादा हैरान है। जब पत्रकार ने अतिथि शिक्षकों के नियमितीकरण को लेकर स्कूल शिक्षा मंत्री जी से प्रश्न किया तो उन्होंने स्पष्ट तौर पर कहा है कि आप हमारे घर में मेहमान बनकर आए हैं, इसका मतलब ये नहीं कि आप घर पर कब्जा कर लेंगे।
लगातार नियमितीकरण की मांग कर रहे हैं।
किस किसने atithishikshak नियमितीकरण किया? नाम क्या है उनका? अतिथि। आप हमारे यहाँ मेहमान बन के आओगे तो घर पे कब्जा करोगे क्या?
तो ये वास्तव में अगर देखा जाए तो हैरान करने वाला बयान है। अब इसमें कितनी सत्यता है ये स्थिति पूरी तरीके से स्पष्ट फिलहाल नहीं हुई है, लेकिन लगातार सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर माननीय स्कूल शिक्षा मंत्री जी का ये जो बयान है तरीके से पूरी तरीके से वायरल है। अब इसको लेकर अतिथि शिक्षक साथी का अच्छे खासे नाराज है, क्योंकि एक तरफ उनके प्रदर्शन के बाद ये कयास लगाए जा रहे थे कहीं ना कहीं अतिथि शिक्षकों को लेकर कुछ बड़े निर्णय स्कूल शिक्षा विभाग ले सकता है, क्योंकि एक सकारात्मक बैठक आयोजित की गई थी और उसमें आठ बिंदुओं को लेकर सहमति भी बनी थी, जिसमें दस माह का अनुबंध समेत सात अन्य बिंदु भी शामिल थे। लेकिन अभी तक किसी भी तरीके के आदेश जारी नहीं किए गए हैं। लगातार जो अतिथि शिक्षकों के प्रतिनिधि हैं उनका ये कहना था कि बीस सितंबर तक आदेश देखने को मिल सकते हैं और वो दिनांक भी पास में आ चुका है, बहुत जल्द वो समय भी पूरा हो जाएगा। लेकिन अभी तक अतिथि शिक्षकों को लेकर किसी भी तरीके के आदेश जारी नहीं किए गए हैं। उसी बीच स्कूल शिक्षा मंत्री जी का ये जो बयान है निश्चित तौर पर हैरान करने वाला है और अतिथि शिक्षकों की जो मांग है, सबसे बड़ी मांग नियमितीकरण, उसको लेकर एक झटका लगा है। अतिथि शिक्षक साथी इस बयान को लेकर क्या सोचते हैं, कमेंट बॉक्स में अपनी प्रतिक्रिया जरूर दें। निश्चित तौर पर हम आपकी बात अगले वीडियोस में आ, शासन स्तर तक ले जाने का प्रयास करेंगे। आ, क्या कुछ मायने इस बयान के हो सकते हैं, क्या आगे आने वाले समय में अतिथि शिक्षकों को लेकर अन्य जो आदेश है, जो निर्देश है वो जारी होंगे भी या नहीं, अब इस पर भी संशय बन गया है, क्योंकि स्कूल शिक्षा मंत्री जी के तीखे तेवर देखने को मिले हैं। तो समस्त अतिथि शिक्षक साथी कमेंट सेशन में अपनी प्रतिक्रिया जरूर देंगे। साथ ही ये था आज का महत्वपूर्ण अपडेट जो कि अतिथि शिक्षकों को लेकर था। मिलेंगे जल्दी नए अपडेट एवं नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत मित्रों।